अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली सभी ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बेहतरीन से प्लेन cake की रेसिपी शेयर करूँगी जिसको हम थोड़ा सा चॉकलेटी फ्लेवर देंगे। और बहुत सी मेरी सिस्टर्स ऐसी हैं जो कहती हैं कि हमारे पास ओवन नहीं, बिना ओवन के cake बनाना सिखाएं, तो उनके लिए आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। आपने रेसिपी का कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना। आज हम जो cake रेडी कर रहे हैं वो बिना ओवन के रेडी करेंगे, बिना बीटर के और बिना मेजरिंग कप के। तो बहुत ही परफेक्ट cake रेडी होगा, कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने इस cake को घर पे रेडी किया है। तो चलिए आइए, टाइम को वेस्ट किए बगैर हम अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम एक जग लेंगे और उसमें 4 अंडे डाल देंगे। 4 अंडों को हम 1 मिनट के लिए बीट करेंगे। बीट करने के बाद हम इसमें 1 कप चीनी का ऐड कर देंगे और उसको भी हम 1 मिनट के लिए बीट करेंगे। तो देखिए, जो मैं कप यूज़ करूँगी वो बिल्कुल नॉर्मली घर पे जो हम चाय के लिए कप यूज़ करते हैं वही वाले कप हैं, स्टैंडर्ड साइज़ के, वही आपने ले लेने हैं। कोई मेजरिंग कप की आपको ज़रूरत नहीं। चीनी ऐड करने के बाद आप 1 कप वही वाला ऑयल का यूज़ करेंगे। तो 1 कप चीनी और 1 कप ऑयल डाल के हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड करने के बाद हमने वही वाले 2 कप मैदा ले लेना है और उसमें 2 टीस्पून भी मैं घर पे जो नॉर्मली टीस्पून होता है वो यूज़ कर रही हूँ। टीस्पून भर के हमने इसमें Baking पाउडर ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देना है। उसके बाद हम एक बाउल लेंगे और उसमें ये सारा बैटर डाल देंगे और उसके बाद हमने 2 दफ़ा करके इसमें मैदा ऐड कर देना है। मैदा और Baking पाउडर मैंने छान के ऐड किया था, आप भी जब भी यूज़ करें इसको छान के ऐड कर लिया करें, मिक्सिंग में आसानी हो जाती है। फिर स्पैचुला की मदद से इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से आपने मिक्सिंग नहीं करनी, बस हल्के हाथ से आपने इसकी मिक्सिंग कर लेनी है। जो बैटर हम अंडों का रेडी करेंगे उसमें मैदे को मिक्स करने के बाद थोड़ा सा वनीला एसेंस ऐड करूँगी ताकि अंडों की स्मेल नहीं आए। वनीला एसेंस ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करके तो हमारा बैटर देखें रेडी हो चुका है। और आप देख सकते हैं जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। इसी बैटर में से थोड़ा सा बैटर मैं निकाल लूँगी इस cake को चॉकलेट का फ्लेवर देने के लिए। अगर आप इसको प्लेन रखना चाहते हैं तो फिर आप इस स्टेप को स्किप कर दीजिएगा, लेकिन अगर आप इसको थोड़ा चॉकलेटी फ्लेवर देना चाहते हैं तो फिर इसी बैटर में से थोड़ा सा बैटर निकाल के उसमें 2 टीस्पून कोको पाउडर ऐड कर दें और इसको थोड़ा सा मिल्क के साथ मिक्स कर लें। अगर आप थोड़ा सा मिल्क ऐड कर देंगे, 2 या 3 टीस्पून के बराबर इसमें मैं मिल्क ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। फिर ये थोड़ा आसानी से मिक्स हो जाएगा, अदरवाइज़ ये थोड़ा थिक हो जाता है तो मिक्सिंग में थोड़ी मुश्किल होती है। बहुत ज़्यादा आपने दूध नहीं ऐड करना, 2 से 3 टीस्पून ऐड करके आपने इसको मिक्स कर लेना है। मोल्ड को मैंने पहले से रेडी करके रख लिया था। उसके बाद जो हमने cake का बैटर रेडी किया था उसको मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसके ऊपर हम अपने चॉकलेट का जो फ्लेवर रेडी किया था उसको डाल के किसी स्पून की मदद से मिक्स कर देंगे ताकि हमारा चॉकलेट और वनीला दोनों फ्लेवर मिक्स हो जाएं। पतीले को मैंने 15 मिनट पहले प्री हीट होने के लिए रख दिया था। फुल हीट पे मैंने पतीले को अच्छे से गर्म कर लिया था।
तो इस तरह से देखिए सारा मेरा जो फ्लेवर है वो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मेरा पतीला भी प्री हीट हो चुका था, फ्लेम को मैंने स्लो कर दिया है। कोई स्टैंड रख लें या कोई जाली रख लें नीचे, उसके ऊपर आप इस तरह से मोल्ड रख लें। एहतियात के साथ आपने इसमें मोल्ड रखने के बाद इसको बंद कर देना है और ऊपर आप कोई वज़नी चीज़ रख दें ताकि हमारी जो हीट है वो बाहर नहीं आए। इस पॉइंट पे आके आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगी, बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहूँगी, जहाँ पे आके आपका cake ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। कुछ लोगों को पता नहीं चलता कि हीट कितनी रखनी चाहिए, या तो बहुत ज़्यादा कर देते हैं जिसकी वजह से नीचे से जल जाता है, या फिर बहुत ज़्यादा स्लो कर देते हैं जिसकी वजह से cake कच्चा रह जाता है और बहुत ज़्यादा टाइम लेता है। तो मैंने आप लोगों को कैमरे को जूम करके भी दिखाया कि आपने हीट को इतना रखना है, लेकिन अगर आपको देखने से आइडिया नहीं हो रहा तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आपने 1 इंच तक आग जो है वो जलानी है। जिस तरह से 1 इंच होता है, 1 इंच तक आग की जो हाइट है वो होनी चाहिए, तो आपका बेहतरीन सा cake रेडी होगा। 45 मिनट में रेडी हो जाएगा। लेकिन अगर 45 मिनट में आप चेक करके देख लें, अगर वो रेडी ना हो तो मज़ीद 10 से 15 मिनट और भी लग सकते हैं। तो आप देख लीजिएगा चेक करके, जिस तरह से मैंने अभी चेक किया तो मेरा cake 45 मिनट में रेडी हो चुका था। मैं इसको अब निकाल लूँगी। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन सा हमारा cake रेडी हुआ है। मैं इसको पहले ठंडा करूँगी और उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो देखिए cake मेरा अच्छे से ठंडा हो चुका था। अब मैं इसको मोल्ड से निकाल के आपको दिखाती हूँ। बहुत ही बेहतरीन cake रेडी हुआ था। इतना अच्छा cake आप कभी ओवन में भी रेडी नहीं कर सकेंगे शायद, जितना आप देचके में रेडी कर लेंगे। और नीचे से इसकी बेस भी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त बनी है, बिल्कुल भी जला नहीं और कच्चा भी बिल्कुल नहीं है। अब मैं आपको कट आउट करके दिखाती हूँ। अगर तो आपने घर पे किसी गेस्ट के लिए इसकी सर्विंग करनी हो तो आप इसकी इस तरह से कटिंग कर सकते हैं, जिस तरह से मैंने की है। बहुत अच्छा लगता है इस तरह से कट किया हुआ, जिस तरह से वो बर्थडे का cake कट करते हैं। प्लीज़ आप ये जो tea cake होते हैं इनको इस तरह से कट मत कीजिएगा, वो फिर अच्छे नहीं लगते। तो देखिए सेंटर से कट लगाने के बाद दोनों साइडों पे इस तरह से कट्स लगाया करें तो बहुत ही प्यारे हमारे tea cake की शेप में cake रेडी हो जाते हैं। I hope आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो आपने लाइक करना है और सब्सक्राइब भी करना है। मिलूंगी इंशाल्लाह फिर किसी और वीडियो में अच्छी सी रेसिपी के साथ, अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।